नमस्कार, CNEWS Bharat में आप सभी का स्वागत है। वक्त हो चुका है न्यूज बुलेटिन का। इस बुलेटिन में बात करेंगे भदोही की, जहां हाई टेंशन तार पर पेड़ गिरने से एक गाय की हुई मौत। आगे बात होगी दिल्ली की, जहां राष्ट्रीय अध्यक्ष अंशुमन जोशी ने नई दिल्ली से प्रत्याशी बांसुरी स्वराज के लिए मांगे वोट। साथ ही आगे चर्चा होगी कैमूर की, जहां सवारी से भरा टैंपो अनियंत्रित होकर पलटा, हादसे में एक किशोरी की हुई मौत। और भी तमाम खबरों पर आइए करते हैं विस्तार से चर्चा।
सोमवार की रात भगवानपुर चौथार गांव मालवीय बस्ती में रविकांत मालवीय के मकान के पास हाईटेंशन के तार पेड़ गिर गया। उसकी चपेट में आ जाने से जहां उनकी गाय की मौत हो गई, वहीं एक गाय झुलस गई। रविकांत मालवीय ने बताया कि हाईटेंशन तार की चपेट में आ जाने से उनकी एक गाय मर गई, दूसरी गाय झुलस गई। उनके छोटे भाई के दो बच्चे तार की जद में आ गए थे, जो किसी तरह एक कमरे में भागकर अपनी जान बचा पाए। आपूर्ति बंद होने के लगभग आधे घंटे बाद लोग बाहर निकल सके। घटना में गाय झुलसने की जानकारी पर पशु विभाग के लोग गांव पहुंचे थे। बस्ती के लोगों ने विभाग के अधिकारियों से हाईटेंशन का तार मकान के ऊपर से हटाने की मांग की है।
आपका परिचय बताइए।
रविकांत मालवीय, पिताजी का नाम शिवशंकर मालवीय, निवासी भगवानपुर चौथार, थाना गोपीगंज, जनपद भदोही।
क्या मामला हुआ है आपके यहाँ?
मामला यह हुआ है कि पेड़ गिर गया हाई टेंशन तार पर और यहाँ गैया बंधी हुई थी और गैया भी चपेट में आकर के ये गैया मर गई, ये गैया बेहोश हो गई थी। दो बच्चे, हमारे एक छोटे भाई के दो बच्चे वो घर में ही फंस गए थे, बिजली के घेरे में हैं और लाइन कटने के आधा घंटा के बाद वो कैसे निकले और बाल बाल बच गए हैं।
तो उस समय फीडर पर सूचना नहीं दी आप?
सूचना किए थे, लेकिन एक बार लाइन कटी, फिर यहाँ पर चेक करने के लिए तो पाँच फीट पहले से ही लाइन मार रहा है, बिजली मार रहा है, कोई गया भी नहीं। हाँ, एक मेरा बच्चा है, भतीजा है, मेरे भाई का छोटा बड़ा लड़का है, वो दरवाजे तक आया, उसको भी लाइन मार दिया।
तो ये बिजली का तार जो गिरा हुआ है तो इसके लिए फीडर वाले आए?
फीटर वाले अब आए हैं, अब आए हैं रात के रात करीब साढ़े दस ग्यारह के बीच का है।
तो ये घटना कब की है?
हाँ, और उस समय से फ़ोन मिलाते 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 मिला है और तब लाइन कटी। दो घंटे के बाद गैया, हम जो बेहोश गैया थी उसको निकाल करके अलग अलग रख दिए हैं। सुबह सुबह राजकीय पशु चिकित्सालय वाले डॉक्टर आए, वो दवा दिए हैं, अभी खा पी नहीं है, बैठी हुई है। इसके बाद ये घटना हो गया जो कि सामने आपके है। हाँ, और
क्या है इसमें, क्या चाहिए, क्या चाहते हैं आप?
हम यह चाहते हैं कि गरीब आदमी है और इसके आगे अब हम क्या कहें, आप खुद समझदार हैं।
तो ठीक है, हम तो समझदार हैं, लेकिन उसके आगे क्या चाहिए आपको? वही क्या सहायता चाहते हैं आप सरकार से या जिला प्रशासन से?
जिला प्रशासन से यह सहायता चाहते हैं जो पोल खंभा है यहाँ दस फीट उत्तर साइड में हो जाए तो अति उत्तम है।
हम्म हम्म अच्छा, ये खंभा का ये पोल जो है आपके घर के ऊपर से गया हुआ है।
हाँ,
सर रात को इतना बड़ा कांड हुआ, ठीक है, हमने सौ नंबर को भी बुला, सौ नंबर आया, भट्टा तक रुक गया, बोलता यहाँ इसके आगे कोई गांव ही नहीं है।
अच्छा, तो इसके लिए फीडर पर आपने
हम यहाँ पे अगर रात को एम्बुलेंस भी बुलाते तो यहाँ तक नहीं पहुँच पाता है। ये हमारे दयानी, माने हम लोग यहाँ पे दया के भाव से जी रहे हैं। यहाँ हमारे लिए कोई सुविधा नहीं, ना कोई कुछ है।
तो क्या सुविधा चाहिए आपको यहाँ पे?
आप आए हैं ना यहाँ पे, आपने देखा है ना हमारे लिए हम लोग कैसे यहाँ, अभी बारिश आने वाली है, बारिश में हम लोग यहाँ पे कैसे जाएंगे, माने कोई अगर घर में
कैसे निकलते होंगे,
आने जाने की कोई व्यवस्था भी नहीं है।
कोई व्यवस्था नहीं है। यहाँ हमारे यहाँ माने भगवानपुर गांव में हम लोग निकाल दिए गए हैं। यहाँ न विधायक जी पीयूष मालवीय, यहाँ पे न विधायक जी के द्वारा न कोई कार्य हुआ है, कोई कार्य मतलब न ग्राम के प्रधान से वजह से न
आपका नाम बताइए। हम्म
किसी के किसी के तरफ कोई सुविधा नहीं मिली है।
किसी के वजह से कोई कार्य नहीं हुआ।
तो
जो भी सुविधा
आपने
ग्राम प्रधान ग्राम प्रधान कौन है?
इस समय प्रेजेंट हाल कोई यादव है। हाँ,
क्या नाम है प्रधान जी का?
राम मूरत यादव,
तो प्रधान जी से आप नहीं कहे कि ये रोड रास्ता नहीं है?
रात को प्रधान जी के पास भी फोन किया, सबका हर किसी के पास फोन किया। यहाँ हम लोग अल्पसंख्यक है, इसके वजह से हम सबको दबाया जा रहा है। यहाँ पे आप आए हैं, आप कैसे यहाँ तक पहुँचे होंगे आप ही को मालूम है कि यहाँ पे आप कैसे आ गए। रात को पुलिस वाले आए, बोले यहाँ पे कोई है, यहाँ पे कोई नहीं रहता है।
भट्टा भट्टा पर आगे कोई बस्ती है क्या? युवक हाँ बा बस्ती आवो। अब सोचो उन्हें बस्ती नहीं मालूम भाई, यहाँ कोनो क्राइम हो जाते तो बस्ती मालूम हो जाते।
माने यहाँ पे कोनो सुविधा के नाम पे कोनो चीज, यहाँ आप एम्बुलेंस नहीं बुला सकते। रात की अगर केवल अगर ज़्यादा तबीयत खराब हो जाए तो आप यहाँ एम्बुलेंस नहीं लेके आ सकते।
जौन कुछ सुख सुविधा बा अपने था जैसे हैंड पाइप वगैरह लाइट।
तो माननीय विधायक जी से आपने कहा नहीं?
अरे
सब कह के थक चुका है साहब। दो हज़ार बाईस के उन्हें हम कुल दे चुका है, वो जैसे विधायक बना है तब उसके दे है उन्हें, पर वो खाली नाच गाना के आगे ये सब नहीं दिखाता उन्हें। अब वहाँ कोनो प्रोग्राम फाना वहाँ पहुँच जाइए, पर ऐसे काम में ना कभो ना पहुँची हो। ये हम हमारे गांव के, हमारे जिला के विधायक हैं और सांसद हैं और ये सब हैं कि रात भर हम सब तांडव बिजली तांडव करता, हमसे यहाँ मौत देखत है और यहाँ झांके वाला क्यों नहीं दिखाए।
अरे अब इधर क्या बतावा जाए,
हमारे एक के नाचा नाच गाना प्रोग्राम कर जब हम सब आ जाइए यहाँ, पर एकरे बिना दैविक आपदा बिना क्यों नहीं आ सकत। न विद्युत विभाग आए न कोनो विभाग अबे नहीं किसी क्यों जानकारी नहीं लेता कि के मरा बा के जिंदा बा का फोन तो रात से होता ना सबके।
बारह घंटा बीत गए विद्युत विभाग आई है। अब तार बटो
डी एम डी एम साहब तक यहाँ फोन किया गया।
जगदीश बाबू है ना, इसमें
एमन हवाई लाइन आवता साहब, माने लाइट कटे के बाद भी हवाई लाइन आवता, ओकर माने दो घंटा के बाद यहाँ से गाय निकालत गए।
यहाँ से निकले रात की गाय बचावे लाइन तो हम जान के कट गई, तब से फिर आई गई उमन लाइन, हम वहीं में हम फंसा है। अगर औरत ना रहते तो हम चला गए हुई में।
क्या सुविधा चाहते हैं आप? सुविधा के लिए समझदार हैं।
ये खंभा के कम से कम गांव के किनारे पूरा बस्ती जितना बा यहाँ साहब, पूरा बस्ती में पूरे सबके घरे के ऊपर मौत मर्राते हैं।
किधर है खंभा यहाँ पे?
ये बगल में देखिए, देखिए
ये यहाँ पे है।
ये वाला, ये लोहे का खंभा, ये तो घर के अंदर है पूरा।
ये वाला। हाँ हाँ, सावधान खतरनाक। देख घर के क्या अंदर है? हाँ,
किधर है?
अरे घर के ऊपर से तार गया हुआ है सर, और सामने देखिए घर के ऊपर से गया है।
यहाँ ट्यूबवेल के मोटर खराब हो जाता भैया, तब हमसे खींच के ले जाए भट्टा तक, ढकेल ढकेल के भट्टा तक ले जाए मोटर ट्यूबवेल के, तब जाके ट्यूबवेल जाए बना बिना।
भट्टा तक वहरो देखबो, वहरो बस्ती,
ट्यूबवेल का मोटर भैया अगर खराब हो जाता तब हमारे सबके मोटर के ढकेल ढकेल के ले जाए वहाँ भट्टा तक, तब जाके गाड़ी आवत सिंचाई विभाग का, तब लाद के ले जाए।
वहरो बस्ती तब।
भदोही से सी न्यूज़ संवाददाता प्रदीप दुबे की रिपोर्ट। छठे चरण के मतदान की तैयारी हो चुकी है। वहीं आज प्रचार के पहिए थम जाएंगे। इसी चरण में आज जनहित पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अंशुमन जोशी ने नई दिल्ली से प्रत्याशी बांसुरी स्वराज के लिए वोट देने की अपील की और वहां जनता ने भी अंशुमन जोशी का स्वागत किया। कनॉट प्लेस के अंदर अंशुमन जोशी अपने समर्थकों के साथ बांसुरी स्वराज के लिए वोट मांगते हुए नजर आए। वहीं वहां की नई दिल्ली जनता ने बांसुरी स्वराज के समर्थन में नारे लगाए और अंशुमन जोशी को आश्वासन दिया, इस बार बांसुरी स्वराज अच्छे मतों से विजयी होंगी और भाजपा दिल्ली में सात सीटों पर विजय का परचम लहराएगी। और वहीं जब मीडिया ने अंशुमन जोशी से अरविंद केजरीवाल के बारे में बात की तो उन्होंने कहा, अरविंद केजरीवाल एक माह तक बंधन का हिस्सा है और वह भ्रष्टाचार की निशानी है। जब से आम आदमी पार्टी की सरकार आई है, नए नए भ्रष्टाचार हो रहे हैं। जनता सब समझ गई है और ये जल्दी दोबारा जेल जाने वाले हैं।
जनहित पार्टी यहाँ मार्च में निकली है, क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, हम अपनी बहन बांसुरी स्वराज जी को पूरी तरह उनको समर्थन दे रहे हैं। उनके लिए हम कई दिनों से कैंपेन कर रहे हैं। दिल्ली की हर इम्पोर्टेंट विधानसभा के अंदर हम गए हैं, जहाँ जहाँ पे कई कुछ कुछ वोट कमज़ोर थे, हम लोगों ने सब जाके पक्का किया, कन्वर्ट किया है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग आज पचानवे प्रतिशत लोग बांसुरी स्वराज जी को वोट करने कल जाएंगे। आप देखिए, घर घर से सब लोग निकलेंगे। हमारी बहन बांसुरी स्वराज जी को दिल्ली का, नई दिल्ली का सांसद बनाएंगे। और मैं आपको बता देता हूँ, वो वो है जो अपनी माँ के संस्कारों से पली बड़ी है, जो माँ के संस्कार उनके अंदर भरे हुए हैं, वो सिर्फ देश सेवा उनके अंदर भरी पड़ी है। एंड पूरी तरह से दिल्ली के अंदर वो काम करेंगे और दिल्ली के अंदर विकास लाएंगी। नई दिल्ली के अंदर मुझे नहीं लगता ऐसा कोई भी कार्य है दिल्ली के अंदर जो नहीं होगा। और वो मेरी बहन ऐसी है जो हर घर जगह गई है, हर गली मोहल्ले गई है, हर छोटी जगह पे भी गई है। जबकि सुषमा स्वराज जी की बेटी थी, सिल्वर स्पून भी लोग कहते थे कई लोग शुरू शुरू में, लेकिन आज देखिए वो दिल्ली की बेटी बन के हर हर जगह पे, हर गली मोहल्ले पे, हर घर गई है और हम उनके साथ में खड़े हैं और दिल्ली के अंदर हर हाल में जिताएंगे। दिल्ली के अंदर मोदी जी को वापस लेके आएंगे। हर वोट जो आप बांसुरी स्वराज जी को या किसी भी सांसद को देंगे वो सभी मोदी जी को लेके आएंगे। अब की बार चार सौ बार तो तय है जी।
सर मेरा एक सवाल है मेरा एक सवाल है अरविंद केजरीवाल ये कह रहे हैं, amitshah ने जो बयान दिया है उसको कह रहे हैं पाकिस्तानी को लेकर बयान कर रहे हैं, दिल्ली वालों को पाकिस्तान बता रहे हैं।
देखिए, अरविंद केजरीवाल है कौन, पहला क्वेश्चन ये है। <clears throat> अगर आप कहते हो कि अरविंद केजरीवाल कोई चीज़ है तो फिर हम दो तरीके बात पूछेंगे। अगर बाहर होगा तो फिर बात करेंगे, बात करने लायक रहेगा। राजनीति में वो होता है जो आपके सामने खड़ा हो, ठीक है नहीं।
एक सौ चालीस पे आपको निपटने की बात कर रहे हो।
दो सौ चार दो सौ एक सौ चालीस की बात कर रहे हैं, चार सौ पार होगा ये तय है। और केजरीवाल जैसा भ्रष्टाचारी सात सात प्रकरण साथ में, दिल्ली का पूरा लिकर घोटाला करे। दिल्ली की जनता को क्या शराब की दुकानें चाहिए कि दूध चाहिए? मैं पूछता हूँ, दिल्ली के अंदर आपको शराब की दुकानें चाहिए कि दूध चाहिए? मैं आपको पूछता हूँ, दिल्ली के अंदर आपको दो सौ यूनिट चाहिए कि जो हम देने वाले हैं चार सौ यूनिट वो चाहिए? मैं आपको ये पूछता हूँ कि दिल्ली की जनता को भ्रष्टाचारी चाहिए या मोदी जैसा राष्ट्रभक्त चाहिए?
क्या पहला यदि बांसुरी स्वराज जीतते तो पहला विकास क्या कराएंगे क्षेत्र के?
सबसे पहले तो हमारे दस हज़ार सात सौ बानवे जो भाई हैं बहन हैं जिनको नौकरी से जिनको नौकरी से निकाला है, उनके लिए कोर्ट के अंदर हम उन्होंने कोर्ट में केस फाइल किया है हम लोगों ने मिलके, और हम लोग सबसे पहले इनको दो से तीन महीने के अंदर बहाल कराएंगे। दिल्ली के अंदर जहाँ जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत होगी इंफ्रास्ट्रक्चर लेके आएंगे, जिस जिस चीज़ की ज़रूरत होगी नई दिल्ली में वो सब कार्य होंगे। बजट नहीं भी होगा ना काउंसलर्स के पास में, एम एल एस के पास में, फिर भी वो लेके आएंगे केंद्र से नई दिल्ली के लिए।
दिल्ली के अंदर दिल्ली के अंदर गंदे पानी से समस्या से जूझना पड़ रहा है क्या?
अब देखिए, टैंकर माफिया जिसने अभी ऑलरेडी प्रकाश जारवाल, जिसके चर्चे तो हम क्या करें, अगले महीने जेल में वैसे ही जाना है, ऐसे लोग अगर दिल्ली का पानी कंट्रोल करेंगे तो फिर पानी तो गंदा आएगा ना, क्यों नहीं आएगा?
अंशुमन जी, दिल्ली दिल्ली में सात दिल्ली में सात सीटें हैं, आप किस किस सीट पे इनको समर्थन दे रहे हैं?
उन्हीं के हाथ में पानी बंद करना। हमारा पूरा समर्थन इनकी सातों सीटों पे है, लेकिन समय हम ज़्यादा जो है नई दिल्ली की सीट पे, नॉर्थ ईस्ट दिल्ली की सीट पे मनोज तिवारी जी को, साउथ दिल्ली की सीट पे हम दे पाए हैं।
चलिए धन्यवाद।
जी आए हैं, उन्होंने जाके वो जो बची कुची सीटें थी वहाँ पे उन्होंने पूरा समर्थन दिया। तो बात एक ही है।
पच्चीस तारीख को जनता के लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
पच्चीस तारीख को मैं सब भाइयों बहनों से आग्रह करता हूँ हाथ जोड़ के कि राष्ट्रवाद के लिए, सनातन धर्म को बचाने के लिए अपनी दिल्ली की बेटी सुषमा स्वराज जी की बेटी बांसुरी स्वराज जी के लिए घर से जाएं, अपने घर परिवार सबको साथ में लेके जाएं और जाके मतदान करें। देखिए, एक ही बार मौका आएगा देश के प्रधानमंत्री जी को चुनने का, मोदी जी को वापस लेके आने का, तो प्लीज़ जाएं, घर से जाएं, जाके वोट करें। जिन्होंने पहली बार भी वोट देना हो वो भी जाएं और जाके ज़रूर वोट दें। मेरी खुद की माँ, उन्होंने मुझे कहा कि <clears throat> आज मैं पहली बार वोट देने जाऊंगी मोदी जी को और, और बांसुरी जी को। क्यों? क्योंकि देखिए क्या, इससे पहले कहीं ना कहीं उनको भी विश्वास नहीं था कोई कुछ करेगा, आज उनको पूर्ण विश्वास है। इसी तरह कई कई माएँ, कई बहनें, कई भाई, कई लोग होंगे, तो सब लोगों को अब इसकी इस बारी ये राष्ट्रवाद का चुनाव है, देश को बचाने का चुनाव है। अगर राम मंदिर उन्होंने बनाया है तो ये सब हिंदू भाइयों के लिए बनाया है, सभी हिंदू भाइयों को इकट्ठे मिल के मिल के जाना है। और ये बात ध्यान रखिए, हम मुसलमान के साथ भी हैं, सिख भाइयों के साथ भी हैं, हिंदुओं के साथ भी हैं, सबके साथ हैं। हम जनहित के लिए हैं और जनहित दल पूरी तरह से एन डी ए समर्थित पार्टी है।
सर मेरा एक सवाल है, सीनियर सिटीजन को यदि पच्चीस तारीख को वोट डालना होगा तो क्या आप लोग भी कोई वाहन चला के मदद करेंगे?
जी देखिए, election कमीशन ने ऑलरेडी व्यवस्था करी है, उनके घरों में ऑलरेडी मशीनें जा रही हैं और उनको बहुत अच्छी व्यवस्था election कमीशन ने करी है। अगर कहीं मदद की ज़रूरत होगी तो हमारे लोग बूथ बूथ पे सब लोग लगे हैं, हमारे और भारतीय जनता पार्टी के दोनों पार्टियों के लगे हैं साथ में। और जहाँ जहाँ किसी की ज़रूरत होगी, हम पूरी आवश्यकता कहीं पे भी होती है तो पूरी उनके हम लोग साथ देंगे, पूरी मदद करेंगे।
धन्यवाद। धन्यवाद। चलिए।
दिल्ली से सी न्यूज़ संवाददाता दीपक सिंह की रिपोर्ट। देश की सेवा और रक्षा के लिए तत्पर रहने वाले सैनिक परिवार आज अपने ही देश में अपने ही परिवार की रक्षा के लिए लाचार नजर आ रहे हैं, जहां प्रशासन की मनमानी के चलते भूतपूर्व सैनिकों का परिवार बेघर होता जा रहा है। लेकिन प्रशासन इन सैनिकों की ओर कोई ध्यान नहीं दे रहा है और अपना बुलडोजर उनके घरों पर चलाकर कोर्ट के आदेशों की भी धज्जियां उड़ा रहा है। बता दें कि bharat के सबसे स्वच्छ शहर इंदौर के इमोजी लाइन देश की सेवा करने वाले भूतपूर्व सैनिक पिछले डेढ़ सौ वर्षों से अपने परिवार के साथ रह रहे थे। ये वह सैनिक हैं जिन्होंने प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध के साथ bharat देश की सेवा में अपनी कई पीढ़ी गंवा दी, जिनके परिवारजन आज भी सेना में अपनी सेवा दे रहे हैं। ऐसे परिवारों को नगर निगम स्मार्ट सिटी के तहत बेघर करने में जुट गया है। भूतपूर्व सैनिक का पीड़ित परिवार प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव से मिलना चाहता है। इसके बाद भी समस्या का हल नहीं होता है तो सभी रहवासी अपने परिवार सहित गिराए मलबे पर धरना देंगे।
सर, आज प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी है, क्या मुद्दा है, किस कारण से आज प्रेस वार्ता रखी?
आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मुद्दा यह है कि यहाँ पर होलकर कालीन जो महारानी ऑन गार्ड थी, महारानी की सुरक्षा में जो राजा की सुरक्षा में जो जवान और अधिकारी थे, उनके लिए लालबाग पैलेस के नज़दीक ये जगह दी गई थी आवासों के लिए। उनके उनके आवासों के लिए बैरक और उनके आवास बनाए गए थे। तो पिछले डेढ़ सौ साल से लगभग डेढ़ सौ परिवार यहाँ रहते आए हैं। इस समय एक सौ पाँच परिवार यहाँ पर रह रहे हैं। और मध्य प्रदेश शासन की जो नीति है यहाँ स्मार्ट सिटी के नाम पर वो सब ये आवास पुराने तोड़े जा रहे हैं और उन सैनिकों की पांचवी पीढ़ी यहाँ पर अभी निवास कर रही है। तो उसमें कुछ सेवानिवृत्त लोग भी हैं और कुछ सर्विंग पर्सनल भी हैं और कुछ बुजुर्ग हैं जिनके जिनका कोई और सहारा बाहर जाने का है नहीं। आप देख रहे हैं कि काफ़ी वयोवृद्ध लोग हैं यहाँ पर, पति पत्नी हैं, कहाँ इस समय जाएंगे। स्मार्ट सिटी के नाम पर ये सब तोड़ा जा रहा है और अभी तक कई चिट्ठियाँ लिखने के बाद, कई मुलाकातें करने के बाद सरकार की तरफ से कोई भी आश्वासन नहीं है। तो हमारी पहली मांग ये है कि स्मार्ट सिटी के नाम पर अगर, अगर आप कुछ चेंज करना चाह रहे हैं तो सबसे पहले हमको यहाँ आवास दिए जाएं और इसी एरिया में दिए जाएं एक ही जगह पर, ताकि जो पांच पीढ़ी दुख सुख की उनकी यादें यहाँ जुड़ी हुई हैं, एक साथ रहते आए हैं, जन्म मरण शादी ब्याह सब एक साथ उनका रहा है, तो एक परिवार की तरह यहाँ वो रहते हैं। तो डेढ़ सौ साल बहुत लंबा अरसा होता है, पांचवी पीढ़ी निकल रही है, तो यहीं दे दिए जाएँ आवास, कुछ ऐसा आश्वासन गवर्नमेंट दे दे और उसके बाद ये तोड़ फोड़ करे।
कितने परिवार यहाँ पर मौजूद है?
हाँ, इस समय इस समय एक सौ पाँच परिवार मौजूद हैं यहाँ पर, और आए दिन यहाँ पर सरकार की तरफ से बुलडोज़र और वो सब असला पूरा आ जाता है तोड़ फोड़ के लिए। उसके लिए स्टे भी लिया गया है, कोर्ट में केस भी है, बाकी सरकार की तरफ से कोई सुनवाई नहीं है, ना ही महापौर महोदय से भी कई बार टाइम टाइम मांगा गया है, बाकी उस तरफ कोई तवज्जो उन्होंने अभी तक नहीं दी है। कलेक्टर महोदय से भी बातचीत हुई है।
इसको लेकर कहाँ तक आप लोगों ने शिकायत पहुँचाई है? सेना को लेकर कहीं सेना में इसको लेकर बात की हो, चर्चा की?
सेना में अभी हमारा चल रहा है कि जो भूतपूर्व सैनिक के डी जी आर एम हैं, जो जनरल साहब हैं, जो भूतपूर्व सैनिक के, उनके पास शिकायत लेके हमारा डेलीगेशन जाएगा। वहाँ थोड़ा सा इसलिए डिले हुआ है क्योंकि इस आज़ादी के पहले का मसला है, तो आज़ादी के बाद भारतीय सेना के रूल कुछ और हैं, तो हमारी कितनी मदद कर पाएंगे ये अभी हम नहीं कह सकते। बाकी वहाँ भी पत्र लेखन जारी है वहाँ
स्टे लेने के बाद भी निगम के द्वारा ये तोड़फोड़ करने के लिए आ जाते हैं या नहीं आते हैं?
पर। जी हाँ जी हाँ जी हाँ,
तो उसके लिए आपने कोर्ट में आपत्ति ली या नहीं ली?
कोर्ट में आपत्ति ली है, कोर्ट में आपत्ति ली है, वकील एक हमारा किया हुआ है, कोर्ट में केस पेंडिंग
कितने वर्षों से यहाँ पे निवास कर रहे हैं आपके परिवार?
लगभग डेढ़ सौ साल से, क्योंकि लालबाग पैलेस की जो स्थापना है वो अठारह सौ सतहत्तर में हुई थी, अठारह चौरासी में बन के तैयार हुआ था। उसके बाद ये महारानी आर्म गार्ड के अधिकारी और जवानों के आवास यहाँ बनाए गए और तभी से रह रहे हैं। प्रथम विश्व युद्ध के टाइम से भी और द्वितीय विश्व युद्ध के टाइम भी यहाँ के लोगों ने पार्टिसिपेट किया है। द्वितीय विश्व युद्ध में तो यहाँ बीस परिवार इंक्लूडिंग मेरे बाबा भी और छोटे बाबा का परिवार भी यहीं रहता था, तो यहाँ से लोग पाँच साल के लिए नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर में रहे, पाँच साल बाद ही आए। घर में कई डेथ होने के बाद, सब कुछ होने के बाद भी, तो इतना उन्होंने योगदान दिया है, बट आज़ादी के पहले ऐसा इनका सरकारों को मानना है। तो सैनिक तो सैनिक होता है, या वो राजा महाराजा के टाइम का हो या बाद का हो। तो जितनी फोर्सेज हैं जो पहले थी होलकर कालीन, बाद में उनको इंडियन आर्मी में मर्ज कर दिया गया फिफ्टीन कुमाऊं रेजिमेंट में।
ऐसा सुनने में आ रहा है कि कहीं ना कहीं राजनेता भी ये जमीन को हथियाने में लगे हुए।
बिल्कुल हथियाने में लगे हुए हैं, क्योंकि ये पॉश इलाका है और स्मार्ट सिटी देखिए ना, सिटी दिल्ली भी है, पुराने दिल्ली को कोई टच नहीं किया गया, नई दिल्ली अलग बनाई बनाई गई है। हैदराबाद आप चले जाइए, चार मीनार का एरिया पुराना, कोई टच तोड़फोड़ नहीं करता, ऐतिहासिक चीज़ें हैं। और जो यहाँ जो एमपी पुलिस को जो जैसे फिफ्टीन बटालियन है, वो बैरक्स अभी तक थे, अब थोड़ा सा चेंज होना शुरू हुआ है। वाटर गार्ड रोड पे आप देखते हो होलकर कालीन वही की वही है, है ना। पंद्रहवीं बटालियन उसको नाम हो, फर्स्ट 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 इन्फेंट्री थी होलकर की, और जिसको पंद्रह पंद्रह कुमाऊं रेजिमेंट नाम दे दिया गया था। और जो एमपी पुलिस की कुछ लोग एमपी पुलिस की बटालियन में चले गए तो वो फिफ्टीन बटालियन कर दिया गया है ना। महेश गार्ड, महेश गार्ड नाम ही इसलिए दिया गया क्योंकि वो आज एमपी पुलिस है। महेश जो है एक उसका एम्बलम था, शुभंकर था, निशान था। महेश नाम का बकरा था जो निशान था उसका, तो उसको कर्नल का दर्जा था। तो जो, जो शुभ होता है ना, जैसे कोई ओलंपिक का मो, मोनोग्राम होता है, तो इसलिए महेश गार्ड आज भी वहाँ लिखा हुआ है। तो पुरानी चीज़ों को मिटा रहे हैं।
तो कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगता है कि मध्य प्रदेश सरकार आप जैसे सैनिकों के साथ भेदभाव कर रही है और आपको अनदेखा कर रही है?
बिल्कुल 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 भाई, सेकंड वर्ल्ड वार में अंग्रेज़ों का साथ के लिए लड़ने गए होलकर राजा की सेना, फर्स्ट वर्ल्ड वार में गई, तो कहीं ना कहीं उससे उनका भी तो आज़ादी में योगदान है ना। उनका आश्वासन ये होता था हमारे लिए लड़िए आपको आज़ाद कर देंगे, तभी जाते थे सात समुंदर पार।
लगभग कितना क्षेत्रफल है ये एमओजी लाइन जिसमें विस्तृत है ये?
अब ये कितना होगा भैया? लगभग सत्तर सत्तर एकड़ ज़्यादा है, सत्तर बहत्तर एकड़ से ज़्यादा है।
हाँ, ज़्यादा।
बहत्तर एकड़ के आसपास।
यदि आपकी कोई मांगे नहीं मानती सरकार तो आगे आपका क्या रुख रहेगा?
उग्र आंदोलन।
आगे आंदोलन तो करेंगे ही परिवार। अब कुछ कुछ तो इतने बुजुर्ग हैं कि वो असमर्थ है चलने फिरने में भी। अब उनकी पांचवी पीढ़ी में युवा वर्ग है, वो इसको आंदोलन को आगे ले जाएगा। और उसके साथ साथ जो है सरकार से हमारा निवेदन जारी है ही है, और कोर्ट में केस भी है, तीनों तरीके से लड़ रहे हैं। पॉलिटिकल लेवल तक कोई भी पार्टी का नेता ने साथ नहीं दिया, किसी ने भी, ना ही वो देना चाहते हैं, क्योंकि उससे ये जाहिर होता है कि यहाँ कुछ इंटरेस्ट है ज़्यादा।
जी। इसके पूर्व में भी मीडिया के माध्यम से आपने बात ऊपर पहुंचाने की कोशिश की थी, तो आ, ये भी जानकारी लगी थी मीडिया को कि यहाँ पर कुछ विकलांग बच्चे हैं, उनके घर पर भी बिना इजाज़त के तोड़फोड़ हुई है, सारी चीज़ें हैं।
हाँ, बात गई है, बिल्कुल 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 चला। वृद्ध महिलाएं हैं, अब देख लीजिए कितने
जी
हाँ, जो अपने घर का तोड़ा गया, मेरा घर भी वहाँ तोड़ा गया।
साल के। हाँ, आपके इनका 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 पास में ही है,
उनके घर के पास में जो विकलांग आप बता रहे हो वो बिल्कुल पड़ोस है।
जी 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 जी।
मैंने एस डी एम साहब से कहा भी था, मैंने कहा हमारा कोर्ट में केस है, पर उन्होंने नहीं सुना, उसके बाद भी तोड़ दिया उन्होंने।
नहीं किसी ने सुना नहीं, स्टे भी नहीं माना उन्होंने, कुछ भी नहीं।
मेरा मकान तो पूरा।
तो ये सिलसिला जारी है। तो शासन से मांग हमारी ये है कि कम से कम एक भूतपूर्व सैनिक की लाज रख।
इंदौर से कैमरा पर्सन पूजा हिरवे के साथ संतोष मालवीय की रिपोर्ट। खबर कैमूर से है, जहां बच्चे की मुंह जुठाई अन्नप्राशन समारोह में जा रहा सवारी भरा टैंपो अनियंत्रित होकर पलटा। हादसे में किशोरी की घटना स्थल पर हुई मौत, साथ ही महिला सहित चार लोग गंभीर रूप से झुलस गए। सूचना पर पहुंची पुलिस परिजनों को सूचना देते हुए शव को पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेजा। मामला भभुआ मोहनिया पथ के बबूरा पुल के पास का है। पीड़ितों की मांग है कि आपदा के तहत मुआवजा राशि दी जाए। वहीं इस घटना से परिजनों में मातम का माहौल छाया हुआ है। कैमूर से सी न्यूज़ संवाददाता ओम प्रकाश तिवारी की रिपोर्ट।
फिलहाल न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहें CNEWS Bharat. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।